हेलो दोस्तों, ये ब्रांड है जियो फ्रेश हर्बल्स का अरोमा फ्रेश Fruits क्रीम, जो कि फ्रूट मॉइस्चराइजिंग स्किन क्रीम है with fruit extracts shea butter के साथ, ठीक है। Nano multivitamin and herbal extracts के साथ है ये। आपको बताना चाहूँगी कि ये जो massage cream है, जब मैंने पार्लर ओपन किया था तब ये काफ़ी बड़ा सा डब्बा लेकर आई थी, क्योंकि बहुत सारे पार्लर में फ्रूट से मसाज किए जाते हैं और फ्रूट ऐसा क्रीम है ना जो हर स्किन पे सूट करता है। वैसे मैं बता दूँ, मैंने अपना पार्लर 2022 में ओपन किया था 4 अगस्त को, और तभी का ये जो क्रीम है ना वो ख़रीदा हुआ है। वैसे इसका प्राइस आप देख सकते हैं, एक के जी का डब्बा है, तीन सौ रुपये ये मुझे मिले हैं, तीन सौ रुपये में। साथ ही ये जो एम एफ जी डेट आप देख रहे हो नवंबर 2021, ये थर्टी सिक्स मंथ के बाद एक्सपायर हो जाएगा। तो ये क्रीम ना बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, जैसे कि कोई कस्टमर आई, थ्रेडिंग बना रही हूँ तो उसमें फोरहेड, जैसे थ्रेडिंग बनाने के बाद फोरहेड या फिर जो थ्रेड है वहाँ पे मसाज कर दी ताकि लोगों को आराम मिले। तो थ्रेडिंग बनाने के बाद काफ़ी ज़्यादा जलन और दर्द होता है, तो उसके लिए भी ये क्रीम यूज़ किया जाता है, ठीक है। नेक्स्ट, अगर कोई मेरे पास मैनिक्योर और pedicure के लिए आ रहा है तो पैरों में मसाज करना हो, नॉर्मली massage cream, तो यही क्रीम यूज़ करती हूँ। काफ़ी ज़्यादा एकदम मक्खन की तरह सॉफ्ट है, बहुत चिकना है, क्रीमी सा वाइट कलर का। इसका जो स्मेल है वो भी बहुत ही ज़्यादा अच्छा है। तो यही massage cream से आज मैं आप लोगों को एक वीडियो लेकर आई हूँ, जिसमें आज मेरा बेटा मेरे पैरों की मसाज करेगा। तो यहाँ पे वो अपने तरीके से मसाज कर रहा है। मैं बोली आ, कि मेरा पैर काफ़ी ज़्यादा ड्राई हो गया है, काफ़ी दिन से मैं सॉक्स वगैरह नहीं पहन रही हूँ क्योंकि बारिश का दिन है। बारिश के दिन में क्या होता है ना कि इतनी ज़्यादा मतलब पानी कभी भी गिर जाएगा, कीचड़ है कहीं, तो ऐसे में सॉक्स तुरंत से गीला हो जा रहा है। तो मैं सोची चलो अभी कुछ दिन तो बिल्कुल नहीं पहनूंगी सॉक्स, क्योंकि इतनी ज़्यादा गर्मी है कि सॉक्स पहनने का मन नहीं कर रहा है। अब आप लोगों के मन में ये ख्याल आ रहा होगा कि मतलब ट्रांसपेरेंट सॉक्स तो पहन ही सकती हूँ, नायलॉन नायलॉन सॉक्स तो पहन ही सकती हूँ। तो मैं आपको बता दूँ, ये जो नायलॉन सॉक्स है या फिर ट्रांसपेरेंट है, जो पतले पतले होते हैं, वो ज़्यादा देर टिकते ही नहीं हैं। वो अगर आप यूज़ करना शुरू करो तो एक हफ़्ता में, क्योंकि मैं कंटिन्यू नहाने के बाद अगर मैं पहन ली तो पूरा नहाने के बाद से दिन भर और पूरा रात भर, फिर अगले दिन ही मैं उसको चाहती हूँ कि खोलूँ और फिर डालूँ बाथरूम में धुलने को। तो ये जो प्रोसेस मतलब मैं काफ़ी टाइम टाइम पहन रही हूँ, तो इतने में ना एक हफ़्ते चलेंगे सॉक्स, उसके बाद दो हफ़्ते तो चलेंगे भी नहीं, पहले ही ख़राब हो जाएगा, फट जाएगा, रस्सी खींच जाएगी, क्योंकि मैं बिछिया भी पहनती हूँ पैरों में और पायल भी पहनती हूँ, इसलिए।
तो जब मैं ये सब नहीं पहन रही हूँ तो मेरे पैर तो ड्राई होंगे ही। तो आप देख सकते हो मेरे पैर काफ़ी ज़्यादा हार्ड भी हो गए हैं और टाइट टाइट से आपको लग रहे हैं। तो मैं बोली आज मेरी सेवा कर दो प्लीज़, क्योंकि मेरे पैरों में ना बहुत ज़्यादा ड्राइनेस है। तो वही ये मेरा बेटा है जो थोड़ा सा क्रीम वगैरह ले करके अपना मसाज कर रहा है। तो मैं उसको बता रही हूँ कि देखो कहाँ कहाँ तुमको मसाज करना है। वो इतना ही करने के बाद बोल रहा है ना, मम्मी हो गया, अब मैं जाऊँ <laughs> या छोड़ दूँ? तो बोले ठीक है। लेकिन फिर मैं देखी कि अरे एड़ी के पास तो ड्राइनेस है ही, कहाँ तुमने यहाँ किया है? तो फिर मैं बोली कि एड़ी की तरफ भी करो। तो फिर वो एड़ी की तरफ भी इस तरह से डॉट डॉट्स। बच्चों को क्या है ना, कोई भी चीज़ में खेलते खेलते काम करना बहुत पसंद है। मैं बोली तुमको जैसे पसंद है वैसे मसाज करो, मतलब डॉट डॉट्स दे दो, क्योंकि अगर अपने हिसाब से अगर आप काम करवाते हो कि नहीं डॉट डॉट्स मत दो, डायरेक्ट लगाओ, तो बच्चों को इसमें मन नहीं लगता है। वो चाहते हैं कि खेल खेल में कुछ करें। बच्चों को अगर आप कहानियाँ सुना दो ना तो वो आपका पैर दबा देंगे। बच्चों को आप कहानियाँ सुना दो या फिर बोलो कि मैं कुछ आपको तुमको बचपन की अपनी कुछ बातें बता रही हूँ, तो बड़े बच्चे इंटरेस्ट लेकर के सुनते हैं। मेरे बच्चे तो ऐसे हैं, बाकी के बच्चे क्या हैं वो तो आप ही लोग जानेंगे। तो मैं तो अपने बच्चों को बोलती हूँ चलो आज कुछ स्टोरी सुनाती हूँ। ज़्यादातर मैं चाहती हूँ ना अपने बच्चों को भगवान जी वाले स्टोरी सुनाऊँ, मतलब भगवान वाली। इससे क्या होता है ना, बच्चे काफ़ी ज़्यादा सीखते हैं और अपने धर्म के बारे में जानते हैं। जैसे मैं हिंदू हूँ तो मैं अपने बच्चों को कृष्ण भगवान की स्टोरी सुनाऊँगी, शंकर भगवान की स्टोरी सुनाऊँगी। तो इस तरह से स्टोरी सुनाती हूँ मैं, ताकि उन लोगों को ये जो जितने हम लोग के टाइम में क्या होता था ना कि हम लोग बचपन से ही दूरदर्शन चैनल था, सीरियल वगैरह देखा करते थे, भगवान जी का बहुत सारा आता था, कृष्णा है, विष्णु भगवान का आता था, महाभारत रामायण हर कुछ हम लोग टीवी में ही देख चुके हैं, बड़े-बड़े पर्दे में। जब नवरात्रि आती थी तो गांव में पर्दा लगता था, हम लोगों ने देखा है, हम लोगों ने देख के सीखा है। लेकिन आज के टाइम में जो बच्चे हैं ना वो कैसे सीखेंगे? उन लोग को ज़्यादा समय मोबाइल में जाता ज़रूर है, लेकिन वो लोग केवल मोबाइल में कार्टून गेम्स यही खेलते हैं। लेकिन मैं अपने बच्चों को ना ये सारी शिक्षा बिल्कुल भी नहीं देती हूँ। मैं अगर मैं अपने मोबाइल में कभी भी कुछ उन लोग को दिखाना चाहूँगी तो कोई पिक्चर ही दिखा रही हूँ तो मैं भगवान जी से जुड़ा हुआ वीडियो दिखाऊँगी या फिर मूवी दिखाऊँगी या फिर वीडियो क्लिप्स स्टोरी जो भी वैसे, या फिर अच्छी अच्छी कहानियाँ जैसे पंचतंत्र की कहानियाँ पहले हम लोग बहुत पढ़ा करते थे, वो सारी हम लोग अपने बच्चों को दिखाते हैं। तो मैं अपने बच्चों को तो यही बोलती हूँ चलो तुम मेरी सेवा करो, मैं तुम लोगों को कुछ स्टोरी सुना देती हूँ। तो इस तरह से मैं अपने बच्चों को स्टोरी सुनाती हूँ और मेरे बच्चे खुशी से हमारी सेवा करते हैं। और आपको बता दूँ मेरे दोनों बच्चे, मेरा बेटा आठ साल का है और मेरी बेटी अभी चार साल की है, मतलब दोनों का चार साल से ज़्यादा हो गया है, आ, मतलब four plus and eight plus, ठीक है। तो दोनों बच्चे बहुत समझदार हो गए हैं। यहाँ तक कि मेरा बेटा ना घर के छोटे मोटे काम भी मैं उसको सिखाती हूँ और अपना भी सेवा, यहाँ तक कि जब मैं काफ़ी ज़्यादा बीमार पड़ जाती हूँ उन दिनों में, महीनों के उन दिनों में, तो मेरे पैर दबा भी देता है, कमर भी आ, मेरा दबा देता है, क्योंकि जब उन दिनों में ना इतना ज़्यादा कमर दर्द होता है या फिर पैर दर्द होते हैं तो उस वक्त में वो बहुत बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। बच्चे तो देखिए हेल्प करते ऐसे नहीं हैं, लेकिन कभी-कभी जब आप रो रहे हो, तकलीफ़ में हो, तो बच्चे ऑटोमेटिक आपका हेल्प करने लग जाते हैं। उस वक्त उन लोगों को ये नहीं ज़रूरी होता है कि मम्मा आप कहानी सुना दो तभी मैं दबाऊँगा, या फिर मम्मा आप मुझे चॉकलेट दिला दो या फिर चिप्स कुछ भी दिला दो तभी मैं करूँगा। कभी बच्चा ऐसा नहीं करता है। लेकिन आप स्वस्थ हो, खुश हो, तो बच्चे चाहते हैं ना कि कुछ मिले तभी करें। जैसे मेरी छोटी बेटी ना, वो भी कभी नहीं ऐसे कहेगी कि मम्मा कुछ दो तभी मैं करूँगी। वो ऑटोमेटिक जब इसके पापा आएंगे ना तो ऑटोमेटिक जाएगी, अपने पापा से बात करना चाहती है वो। और जाते जाते ना इसके पापा ऐसे आराम करने लग जाएंगे, सॉक्स वगैरह खोल के, पैर हाथ धुल के, मेरी बेटी जाएगी और पैर दबाएगी अपने पापा का, और बहुत अच्छे दबाती है, क्योंकि वो देख रही है कि कहीं ना कहीं जो मम्मा है वो भी अपने पापा के पैर दबाती है। तो बच्चे एक दूसरे से देख करके ही सीखते हैं। जैसे मेरा बेटा कभी-कभी मेरे पैर दबाता है, और जब भी पैर दबाता है तो ये भी बोलेगा कि मैं भी दबाऊँगी, मैं भी पैर दबाऊँगी, मैं भी। दो मेरे तो दोनों बच्चों में लड़ाई होती रहती है कि <laughs> मैं तो मैं बोलती हूँ ना कि अरे मेरे दो दो पैर हैं, एक तुम दबाओ और एक तुम दबाओ, इसमें लड़ाई करने वाली बात नहीं है कि मैं तो मैं, भगवान ने मुझे दो पैर दिए हैं, एक ही पैर नहीं है कि तुम लोग दोनों। लेकिन मेरा बेटा कहेगा नहीं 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 नहीं, मैं दोनों ही पैर दबाऊंगा, तुम भागो, तुम भागो यहाँ से, तुमको नहीं छूना है। तो ऐसे करने लगता है। तो मैं बोलती हूँ कि अरे दोनों कोई बराबर बराबर करो ना, एक पैर तुम ले लो, एक पैर तुम ले लो। तो इस तरह से फिर बच्चे पैर दबा देते हैं। क्योंकि जब मैं बोलती हूँ ना कि स्टोरी सुनाऊंगी दोनों को, पैर दबा दो। अभी मेरी बेटी बहुत छोटी है तो उसको स्टोरी वगैरह उतना ज़्यादा समझ में नहीं आता है और वो ना वो गुस्सा करने लगती है या फिर सुनना ही नहीं चाहती है। लेकिन मेरा बेटा बोलता है नहीं नहीं मम्मी आप सुनाइए, आप सुनाइए। तो मैं बोलती हूँ ना पैर तब तक जब तक दबाते रहोगे तब तक मैं तुम लोगों को स्टोरी सुनाते रहूँगी। तो मेरा बेटा ऐसे पैर दबाते रहेगा और मैं स्टोरी सुनाती रहूँगी, तो बड़ा अच्छा लगता है। और देखिए वो, वो सच में बता रही हूँ ना, ऐसे करते करते वो काफ़ी कुछ सीखेगा। और मैं बोलती हूँ कि जब तुम अपने दादी घर जाओ तो वहाँ पर भी अपने बाबा का पैर दबाना, अपने दादी का पैर दबाना।
लेकिन वहाँ पे इन बच्चों को ना खेलने से फुर्सत ही नहीं मिलती है, इतना खेलते हैं कि ये लोग खुद ही थक जाते हैं, तो ये कभी बाबा दादी का उतना पैर नहीं दबाते हैं। लेकिन मैं अपने बच्चों को ये ज़रूर सिखाऊंगी कि अपने से बड़ों का हमेशा पैर दबाओ, इससे क्या होता है ना, हम लोगों को आशीर्वाद मिलता है। मैं अपने बच्चे की माँ हूँ तो मैं इसको अच्छे ही आशीर्वाद दूँगी, है ना। तो बच्चों को बचपन से ही प्रैक्टिस करना चाहिए, ये चीज़ करना चाहिए। इससे क्या है ना, बच्चे अगर बचपन में ही करेंगे ना तो करते रहेंगे, उन लोगों को ये चीज़ करने में ख़राब नहीं लगेगा। वही बच्चे अगर बड़े हो जाएंगे और अगर आप बचपन में नहीं बोलते हो, बड़े हो जाएंगे और बोलो ना कि पैर दबा दो, ये कर दो, तो उन लोगों को शर्म आएगा ये करने में, लाज लगेगी कि अरे मैं ये करूँगा, और थोड़ा सा ईगो हर्ट होगा कि लड़का होकर के मैं ये काम करूँगा क्या। तो बचपन से ही मैं उन लोगों को बोलती हूँ कि भाई तुम लोग करो, यहाँ तक कि बेटी को भी सिखा रही हूँ, बेटे को भी, दोनों को काम बराबर सिखाऊंगी। ये नहीं कि ये बेटी है तो बेटियों वाला काम, ये बेटा है तो बेटों वाला काम, नहीं, दोनों को बराबर ही काम करना है। तो अपने बच्चे को तो यही सिखाऊंगी। बाकी मेरा बेटा तो खुद अपने मन से कर रहा है। देखो मैं यहाँ पे कभी भी फोर्स नहीं कर रही हूँ कि तुम ज़बरदस्ती ये काम करो, उसने खुद से किया और ये खुद बोल रहा था कि मम्मी मुझे बहुत मज़ा आ रहा है ये करने में। हाथ स्लिप हो रहा था तो वो अपना हाथ ऐसे ऐसे खेल रहा है मेरे पैरों से, तो उसको तो खुद ही अच्छा लग रहा था। चलिए खैर कोई बात नहीं, अगर आप लोग मेरे चैनल पे नए नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए और यूज़फुल लगे तो आप इसको शेयर भी कर सकते हैं, क्योंकि माता पिता की सेवा करना हर बच्चे का कर्तव्य है, चाहे वो लड़का हो चाहे वो लड़की हो। ये कभी भी भेदभाव नहीं करना चाहिए कि ये काम केवल लड़कियों का है, क्योंकि ज़्यादातर सेवा और सत्कार की जो भावना होती है ना, बड़े बुजुर्ग को लगता है ना कि बस ये लड़कियां ही करेंगी, लड़के नहीं करेंगे। लड़कों को लगता है ना कि सिंहासन पे बैठा के रखेंगे। मुझे तो बहुत गुस्सा आता है वैसे वैसे पेरेंट्स पे जो लड़कों को काम नहीं करने देते हैं घर के, और बस पढ़ाई करो और जॉब करना बस, ताकि आगे चल के अपनी बीवी का भी वो लोग सेवा नहीं करते हैं। अगर बच्चे अभी से सेवा करेंगे ना तो बीवी का भी पैर दर्द होता है बहुत लोगों का, तो कम से कम पति पत्नी एक दूसरे का साथ देंगे। तो बच्चों को ऐसी चीज़ें ना बचपन से सिखानी चाहिए ताकि बड़े होकर के उन लोगों को ये घमंड ना रहे कि मैं लड़का हूँ ये काम नहीं कर सकता हूँ।